नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, हिंदू धर्म में महिलाओं को देवी का दर्जा दिया जाता है, इसीलिए महिलाओं के सम्मान की बात हमेशा समाज के लोगों द्वारा की जाती है। ऐसा कहा जाता है, जो कोई व्यक्ति सच्चे मन से स्त्री का सम्मान करता है तो उस व्यक्ति को अपने जीवन में किसी भी तरह की परेशानी का सामना करना नहीं पड़ता। लेकिन क्या आपको यह बात मालूम है कि अगर आप स्त्री के शरीर के इस एक खास अंग को छू लेते हैं तो आपको महापुण्य मिलता है और आपकी सोई हुई किस्मत जाग उठती है। अगर आपको नहीं पता तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको स्त्री के उस अंग के बारे में बताएंगे जिसे छूने से किसी भी व्यक्ति की सोई हुई किस्मत बदल जाती है। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, हर व्यक्ति के जीवन में स्त्रियां उनके साथ कई रूप में रहती हैं। एक स्त्री ही किसी व्यक्ति की माँ होती है तो किसी की बहन और किसी की बहू। अलग-अलग स्वरूप में स्त्रियां मनुष्य के जीवन में खुशियां लाने का काम करती हैं। स्त्रियों के बिना पुरुषों का इस धरती पर अस्तित्व भी असंभव है। एक स्त्री ही पुरुष की हर एक खुशी और हर एक दुख में उनका साथ निभाती है। और दोस्तों, इसके साथ ही एक स्त्री को उसके जीवन में बहुत सारे दर्द भी सहने पड़ते हैं। जीवन में आने वाले हर एक दर्द को आराम से सहने वाली एक स्त्री विपरीत से विपरीत परिस्थितियों को हंसी खुशी झेल लेती है। कठिन से कठिन परिस्थितियों में हमेशा अपने चेहरे पर मुस्कान बनाए रखने वाली महिलाएं अपने बच्चों को अच्छे-अच्छे संस्कार देने का काम भी करती हैं। इसके अलावा एक स्त्री अपने वंश को आगे बढ़ाने में अपनी अहम भूमिका निभाती है। दोस्तों, एक साथ कई कार्यों को करने वाली स्त्रियां, जिनके बारे में कहा जाता है कि इनके पैरों में बहुत बड़ा राज छिपा होता है। ऐसा माना गया है कि स्त्रियों के पैर छूने से व्यक्ति को अपने सारे जन्मों का पुण्य भी मिलता है। इसके साथ ही उस व्यक्ति को अपने जीवन में कामयाबी बहुत आसानी से मिल जाती है। स्त्रियों के पैर छूने से जो आशीर्वाद मिलता है उसकी वजह से व्यक्ति के जीवन से निराशा का अंत हो जाता है और निराशा का अंत होने के कारण मनुष्य के अंदर सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होने लगता है, जिसकी वजह से धीरे-धीरे व्यक्ति करोड़पति होने लगता है।